हेलो बच्चों, very welcome to Magnet Brains. मेरा नाम है राहुल गुरुंग और हम लोग पढ़ रहे हैं यहां पर chapter aldehyde, ketone and carboxylic acid. ठीक है, अल्डिहाइड और कीटोन वाला पार्ट जो था हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। अब बात आ रही है हमारे पास में Carboxylic Acid की। Carboxylic Acid में भी हम लोगों ने क्या-क्या कंप्लीट कर लिया है, हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है इसका नॉमेनक्लेचर, डेरिवेटिव्स, साथ ही साथ physical properties, preparation method and chemical properties जो अभी चल रहा है। ठीक है, आज का जो लेक्चर है वो होने वाला है हमारे पास में last lecture regarding its chemical properties. तो बढ़िया तरीके से पढ़ना है। जैसे ये चैप्टर पूरा हो जाएगा उसके बाद में हमारे पास एनसीईआरटी के क्वेश्चंस हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, फिर उसके बाद में वही वन शॉट रिवीजन और 100 एमसीक्यूज की सीरीज आने वाली है। अच्छे से पढ़ो एनसीईआरटी, फिर उसके बाद हम लोग सॉल्व करेंगे। ठीक है, अभी चलो फटाफट से हम लोग आ जाते हैं आज की केमिकल प्रॉपर्टीज के ऊपर। तो देखो आज की जो केमिकल प्रॉपर्टी में पहली रिएक्शन है वो reduction with ammonia. अब देखो होता क्या है यहां पर, जरा समझना। आपके पास रखा हुआ है एक Carboxylic Acid, जैसे इसको अमोनिया के साथ आपने रिएक्ट करवाया तो यहां पर एक ये कंपाउंड दिख रहा है। ठीक है, अब देखो यहां सिचुएशन कैसा है, NH4 positive जबकि O क्या हो जाएगा यहां पे नेगेटिव हो जाएगा। तो देखो जब कभी भी, अच्छा किसी ने क्वेश्चन पूछा भी था मुझसे कि सर ये जो अमोनिया होता है और अमोनियम होता है उसमें डिफरेंस क्या होता है। तो जब कभी भी आपके पास में अमोनिया अपनी इस न्यूट्रल स्टेट में NH3 अपने ऐसे न्यूट्रल स्टेट में, तो ये क्या कहलाता है, अमोनिया कहलाता है। और जब कभी भी ये अगर H पॉजिटिव को एक्सेप्ट करके NH4 पॉजिटिव बना लेगा, ठीक है, तो इसको क्या बोला जाएगा, इसको बोला जाएगा अमोनियम। देखो बात क्या होती है ना कि ये जो ईएम है, आइड है, तो जितने पॉजिटिव वाले आयंस होते हैं उनको क्या बोलते हैं, ईएम, और जो नेगेटिव वाले आयंस होते हैं उनको आइड बोलते हैं। जैसे सोडियम क्लोराइड, तो सोडियम में सो, Na क्या है, पॉजिटिव, इसलिए उसका नाम पड़ा है सोडियम। ब्रोमियम, क्लोराइड, ब्रोमाइड, ये ऐसे नाम पड़ते हैं। ठीक है, क्लियर हो गई बात, इजी है ये। और एक्चुअल में क्या होता है, जब कभी हम लोग एक बार फिर नॉमेनक्लेचर पढ़ेंगे तो, अ, जैसे आईयूपीएसी नेमिंग के रिगार्डिंग तो आपको पता ही होगा कि हाँ एक प्रॉपर उसका फॉर्मेट रहता है, इसका नाम सिर्फ ये रखना, उसका नाम ये रखना। और कॉमन नेम के तहत हम लोग बोलते हैं ना कोई फॉर्मेट नहीं होता, बट ऐसा नहीं है, कॉमन नेम में भी क्या होता है, कुछ फॉर्मेट होता है। ठीक है, फॉर्मेट कैसा होता है, जैसे बताया था कि अगर कोई बच्चा हेल्दी सा रहे तो उसको क्या बोल देते हैं, गोलू। ठीक है, फिर उसके बाद में कोई दुबला पतला सा बच्चा रहे तो उसको फिर बोल देते हैं, ठीक है अपने हिसाब से देख लो, नाम रख लो इसका।
है ना, उसको ऐसा बोल देते हैं। नहीं, दुबले पतले को क्या बोलते हैं सर? छोटा सा रहता दुबला पतला सा, तो उसको सब क्या बोल देते हैं? छोटू छोटू बोल देते हैं। तो कॉमन नेम में भी ऐसा ही होता है और यहां पर भी सेम वही काम होने वाला है कि कोई पॉजिटिव वाला दिखाई देगा तो उसमें ईएम लगा देते हैं और नेगेटिव वाला दिखाई देता है उसमें आईडीई लगा देते हैं, ठीक है, ऐसे सिचुएशन होती है। तो अमोनियम क्या होता है कि जब कभी भी अमोनिया रिएक्शन करके एक H पॉजिटिव को गेन कर लेता है तो वो क्या बन जाता है हमारे पास में, अमोनियम बन जाता है, ठीक है। तो देखो सिचुएशन क्या हुई है, सबसे पहले जब इसने अमोनिया के साथ रिएक्शन करी तो एक आयन बनाया है, सॉरी एक कंपाउंड बनाया है अमोनियम वाला, C H three C double O N H four. अब इसमें से क्या कराया आपने, डिहाइड्रेशन कराया, मतलब वाटर का मॉलिक्यूल आपने यहां से बाहर निकाला। तो वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकालने से आपके पास में क्या बन के रखा है, एसिटामाइड बन के रखा हुआ है, ठीक है। एसिटामाइड जैसे ये है बेंजामाइड। अब देखो यहां भी सेम वही सिचुएशन है, आपके पास बेंजोइक एसिड रखा था, पहले उसको अमोनिया के साथ ट्रीट करवाया, फिर उसको वहां पे हीट करा, तो हीट करने पर क्या होता है, डिहाइड्रेशन। ये ध्यान रखना, हीट का जब कभी भी सिंबल आता है तो हीट बताता है आपने उसको गर्म करा, गर्म करने पर क्या होता है, वाटर का मॉलिक्यूल वहां से बाहर निकल जाता है। तो ये जो H2O है ना, क्यों बाहर निकल रहा है, because of ये हीट करने के कारण। तो आपको फाइनली क्या मिला, बेंजामाइड मिला है। ये बेंजा और अमाइड कौन सा ग्रुप है, ये NH2 वाला ग्रुप है, और वाटर बाहर निकला है क्योंकि आपने इसको हीट करके रखा हुआ है, ठीक है, क्लियर है, इजी सा है हमारे पास में ये। अब देखो फटाफट से क्या करा जाए, इसका मैकेनिज्म चेक कर लेते हैं, वो ही सबसे इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक। अब देखो मैकेनिज्म में क्या होता है, सबसे पहले मैं यहां पर कोई कंपाउंड लेता हूं, C H three C double bond O O and H, ठीक है, ऐसा मैंने कुछ कंपाउंड यहां पे लेके रखा हुआ है। अब देखो यहां पे क्या होता है, पहली बार आपने इसको ट्रीट करवाया है अमोनिया के साथ में। अब देखो सिचुएशन क्या होती है, यहां पर मैंने हर बार बोला है कि एक डबल बॉन्ड ऑक्सीजन जो होता है कार्बोनाइल ग्रुप का, वो बड़ा ही धोखेबाज होता है। ये धोखेबाज कैसा होगा, ये थोड़ी देर के लिए इस डबल बॉन्ड को ब्रेक करेगा, जिस वजह से इस पर नेगेटिव आना और इस पर पॉजिटिव आना, ठीक है। तो ये सिचुएशन देखो कैसी बन जाएगी। ये कंपाउंड है मेरे पास में, that is C H three C O, इस पर आ गया नेगेटिव चार्ज, इस पर आ गया O, इस पर आया H, और साथ ही साथ में अगर यहां नेगेटिव आया है तो इसके अपोजिट क्या आ जाएगा हमारे पास, पॉजिटिव। तो ये एक इलेक्ट्रोफाइल की तरह बन गया है, ठीक है। अब देखो इसके बाद में अगली सिचुएशन क्या होने वाली है, यहां पे हम लोगों ने ऐड करा है अमोनिया को। अमोनिया में क्या होता है, नाइट्रोजन के पास होती है लोन पेयर। अब ऑब्वियस बात है अगर इसके पास लोन पेयर होगी तो ये लोन पेयर क्या करेगा, ये उठकर जाएगा इस जगह पर, क्योंकि यहां इलेक्ट्रॉनों की कमी है। तो इलेक्ट्रॉनों की इस कमी को पूरा करने के लिए ये यहां पर गया, ठीक है। हमने बोला ओके नो प्रॉब्लम। तो जैसे ये यहां पे गया तो मेरे पास में कंपाउंड क्या मिला, CH3CO नेगेटिव, यहां पे O, यहां पे H, नाइट्रोजन और ये ऐसा, ठीक है, क्लियर हो गई बात। अब देखो नाइट्रोजन अगर यहां पर गया होगा तो नाइट्रोजन के ऊपर क्या आ जाएगा, हमारे पास में एक पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। हमने बोला ओके नो प्रॉब्लम। अब मैं देखो यहां अमोनिया को जरा एक्सपांड कर देता हूं तो उससे थोड़ा आपको इजी हो जाएगा, ठीक है, समझना जरा। ये जो NH3 लिखा है ना, इस NH3 को मैं थोड़ा सा एक्सपांड कर दे रहा हूं। ये लिखा nitrogen, hydrogen, hydrogen and hydrogen, ठीक है, ये ऐसी कुछ सिचुएशन हुई। अब खुद सोचो, नाइट्रोजन जब यहां पर आया तो वो कार्बन को इलेक्ट्रॉन तो देता है, पर उस पे क्या आ जाता है, पॉजिटिव चार्ज। और जैसा ऑक्सीजन हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, नाइट्रोजन भी क्या होता है, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव। तो नाइट्रोजन के ऊपर अगर पॉजिटिव चार्ज आएगा तो ये तो खतरे की घंटी। तो अगर ऐसी कुछ सिचुएशन होती है तो यहां पर क्या होगा, अब यहां पे टॉटोमेरिज्म परफॉर्म होगा और उस सिचुएशन पे नाइट्रोजन के पॉजिटिव चार्ज को किया जाएगा न्यूट्रलाइज। समझना जरा, ठीक, देखो क्या हुआ, नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज आया जो कि इसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं था। तो अब यहां किसी एक को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, तो सेक्रीफाइस किसने करा, हाइड्रोजन ने। हाइड्रोजन ने यहां सेक्रीफाइस करा, H पॉजिटिव बाहर निकला। पर जैसे ही वो H पॉजिटिव यहां बाहर निकला तो वो देखता है कि यहां इस ऑक्सीजन के पास में क्या रखी हुई है, लोन पेयर रखी हुई है। तो जैसे ही उसने देखा लोन पेयर रखी हुई है, या छोड़ो उसके पास भी नहीं, सीधे उसको उठा के कहां लेकर जाओ, यहां बोलो सर आप H पॉजिटिव निकला तो ये H पॉजिटिव किसके पास चले जाएगा, इस ऑक्सीजन के पास चले जाएगा जो कि नेगेटिव है। नेगेटिव पॉजिटिव बहुत अच्छा इंटरेक्शन होता है। सो फॉर दैट रीजन यहां पे अब आपके पास में कंपाउंड क्या बन जाएगा, ये देखो, ठीक है, क्या हुआ है, ये इसको थोड़ा सा मैं इरेज कर दूं ऐसा और ये ऐसा, ठीक है, यहां पर क्या हुआ है, टॉटोमेरिज्म हुआ है। अब बात आती सर ये टॉटोमेरिज्म क्या होता है, तो बड़ी ही आसान कहानी है। टॉटोमेरिज्म का मतलब होता है जब कभी भी एक ही कंपाउंड के अंदर आप ऐसे आयंस को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर उठाकर लेकर जाते हो तो वो क्या कहलाता है, टॉटोमेरिज्म कहलाता है। इसको आप रीअरेंजमेंट बोल सकते हो। एक ही मॉलिक्यूल के अंदर अगर वहीं के वहीं रीअरेंजमेंट हो रहा है तो वो क्या कहलाता है, टॉटोमेरिज्म। ठीक है, अब देखो रीअरेंजमेंट हुआ, हाइड्रोजन यहां पर चले गया, तो कंपाउंड मेरे पास में क्या बन जाएगा, CH3C, यहां पर बना है OH, यहां पर बना है OH, सॉरी यहां पर बना है हमारे पास में OH और यहां पर क्या बन चुका है NH2। ठीक है, ये वाली कहानी आ गई। अब क्या कराया जाएगा, अब करवाया जाता इसका एसिडिफिकेशन। एसिडिफिकेशन करवाना <coughs> मतलब <coughs> H पॉजिटिव देना और हीट देना। H पॉजिटिव और हीट देने की वजह से क्या होगा कि यहां दिखाई देगा कि सर यहां पर आपके पास में लॉन पेयर थी, तो इस लॉन पेयर के ऊपर क्या हो जाएगा, ये जो है कंपाउंड H पॉजिटिव वो यहां जाके जमा हो जाएगा। ठीक है, जैसे ही वो यहां जाके जमा हुआ तो अब सिचुएशन आपको कैसे दिखाई देगी, CH3C OH2 एंड यहां पर चल रहा है OH और यहां पर क्या चल रहा है NH2। OH2 होने की वजह से यहां पर क्या आ जाएगा आपके पास में पॉजिटिव चार्ज, और कभी भी इनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आता है दैट मींस वो खतरे की घंटी होती है। अगर यहां पर ये खतरे की घंटी बज रही है तो अब यहां सिचुएशन क्या बनेगी कि यहां पे इस H2O को निकालना पड़ेगा बाहर। ठीक है, ये H2O क्या हो गया, बाहर निकल गया, है ना। क्यों बाहर निकल जाएगा, क्योंकि हमने बोल के रखा था गैस है, गैसों की एंट्रोपी हाई होती है और उस वजह से ये बाहर निकल जाएगा, ये बाहर निकल गया। तो अब देखो क्या बचा, CH3COH एंड यहां पर क्या बचा हुआ है NH2। ठीक है, ये वाला लिख देते हैं CH3। ये इस तरह से हमारे पास में कुछ कंपाउंड बचा हुआ है। अब यहां पर मैंने देखा कि जब इस कार्बन ने अपना बॉन्ड ब्रेक करके ऑक्सीजन को इलेक्ट्रॉन दिया तो कार्बन के ऊपर क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज। और अगर कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आया तो उसको खुद को कहीं ना कहीं तो अपने आप को न्यूट्रलाइज करना पड़ेगा। ठीक है, अब वो न्यूट्रलाइज कैसे कर रहा है, उसी के बगल में रखा हुआ जो ऑक्सीजन है वो लॉन पेयर को कंटेन करता है। तो जैसे ही आपको दिखाई देती है ना जगह, देखो Chemistry का रूल बड़ा आसान है, जैसे ही आपको कोई भी आयनिक स्टेट दिखाई देती है तो सीधा उसको क्या करो, न्यूट्रलाइज करो। अगर नेगेटिव दिखाई देता है तो उससे इलेक्ट्रॉन छीनकर उसे न्यूट्रलाइज करो, अगर पॉजिटिव दिखाई देता है तो उसको इलेक्ट्रॉन देकर उसे न्यूट्रलाइज करो। यह दिखाई दिया पॉजिटिव, इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए क्या करा गया, यहां से यहां पर इलेक्ट्रॉनों को दिया गया। जैसे यहां से यहां इलेक्ट्रॉनों को दिया गया तो कंपाउंड क्या बना मेरे पास में, CH3C डबल बॉन्ड O, इसको मैं यहीं बनाता हूं, डबल बॉन्ड O, और इसके साथ में रखा है हाइड्रोजन, और यहां पर क्या चल रहा है NH2। अब देखो ऑक्सीजन ने इलेक्ट्रॉन दिए, मतलब पॉजिटिव चार्ज, और ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, खतरे की घंटी, किसी एक को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। सेक्रीफाइस किसने करा, हाइड्रोजन ने। जैसे ही हाइड्रोजन ने यहां पर सेक्रीफाइस करा तो कंपाउंड बन गया मेरे पास मिथाइल, और इसके साथ में ये बन गया कार्बोनाइल ग्रुप का सी डबल बॉन्ड ओ, और यहां पे क्या बन गया है मेरे पास अमाइड ग्रुप का NH2।
क्लियर हो गई बात? इस तरह से इस केमिकल रिएक्शन को परफॉर्म करा है। दोबारा देखो, Carboxylic acid था जिसमें धोखेबाज ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन को लेता है, पाई बॉन्ड के नेगेटिव बनाता है, कार्बन को कार्बोकेटायन बनाता है। कार्बोकेटायन की स्टेट में जैसे ही अमोनिया का जो लॉन पेयर है वो इसके पास आके जुड़ता है तो सिचुएशन ऐसी कुछ दिखाई देती है। यहां पे टॉटोमेरिज्म परफॉर्म होता है, जिस टॉटोमेरिज्म के रिगार्डिंग आपका जो हाइड्रोजन है वो क्या करता है, एक ही कंपाउंड में से अपनी पोजीशन को चेंज करता है। पहले वो अमोनिया ग्रुप में था, अब वो हाइड्रोक्सी ग्रुप में चला गया। इसके बाद में फिर से H positive का करवाया हमने अटैक। H positive के अटैक की वजह से आपको यहां पर क्या मिल जाएगा, OH2 पॉजिटिव, डिहाइड्रेशन परफॉर्म होगा। यहां पर आप बोल दो सर हीट कर दिया, हीट करा, डिहाइड्रेशन परफॉर्म हुआ। डिहाइड्रेशन परफॉर्म होने के बाद में आपको यहां यह दिखाई दिया कि कार्बन के ऊपर वापस कैटायनिक चार्ज आ गया। उस कैटायनिक चार्ज को न्यूट्रल करा है, उसी के लेफ्ट में रखे, सॉरी उसी के जस्ट राइट में रखे हुए इस ऑक्सीजन ने इलेक्ट्रॉन इसको डोनेट करा। इलेक्ट्रॉन डोनेट करने की वजह से यहां पर आपके पास सिचुएशन कुछ बनी ऐसे। एक बार फिर से हाइड्रोजन ने सेक्रीफाइस करा और फाइनली हमारा जो एसिटामाइड ग्रुप होता है वो यहां पे फॉर्म हो जाएगा। ये इसका होता है कंप्लीट मैकेनिज्म। बार बार बोल रहा हूं, भले से तुम लोगों को यहां आलस आ रहा होगा, सिर दुख रहा होगा, पर मैकेनिज्म बहुत जरूरी होता है। किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में अगर तुमको मैकेनिज्म नहीं आता है ना तो ऑर्गेनिक Chemistry तो भूल ही जाना, ठीक है। मैकेनिज्म बहुत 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 ज्यादा जरूरी होता है, क्योंकि हम लोग साइंस पढ़ने वाले बच्चे हैं। साइंस पढ़ने वाले बच्चों की खासियत यह होती है कि उन्हें पता होना चाहिए अगर ऐसा होता है तो क्यों होता है, ठीक है। हम लोग इस चीज के ऊपर कई बार भी ऐसे रिलाय नहीं करते कि अगर होता है तो हाँ हो गया होगा। अगर इसी चीज के ऊपर रिलाय किया जाता तो आप खुद सोचिए, जो सबसे ज्यादा फेमस, देखो सबसे ज्यादा फेमस साइंटिस्ट हम लोग Chemistry में भी बोलते हैं कि कौन है, न्यूटन है, ठीक है। अगर उसका दिमाग ये चला होता, ये नहीं चला होता ना कि जो एप्पल है वो नीचे गिरा तो नीचे क्यों गिरा, तो फिर कहीं ना कहीं पर आप पूरे इतने बड़े ग्रेविटेशन चैप्टर वगैरह और ये इतना लॉज ऑफ मोशन कभी डिराइव ही नहीं कर पाते। Chemistry में भी सेम यही होता है कि अगर सबसे पहले वो डाल्टन का दिमाग नहीं चला होता कि यार ये चीजें बनी है तो क्यों बनी है, किस लिए बनी है, क्यों ब्रेक हुआ है, कैसे ब्रेक हुआ है, अगर किसी का दिमाग इस तरह से नहीं चला होता ना तो आज तक ये चीजें होती ही नहीं और हम लोग इतनी इन्वेंशन तक आगे बढ़ ही नहीं पाते। इस वजह से क्या होता है कि जब भी आप साइंस पढ़ते हो तो एक चीज दिमाग में बिठाओ, आपके मन में हमेशा ये क्यूरियोसिटी होनी चाहिए कि सर अगर ऐसा होता है तो क्यों होता है, ठीक है। कमेंट भी करोगे ना तो कमेंट में भी ये चीज तुम लोग का पता होना चाहिए मुझे कि सर ये हो रहा है तो क्यों हो रहा है, अगर कहीं पर कोई पॉइंट समझ में नहीं आता है तो। क्लियर हो गई बात, इजी है। अब फटाफट पहले इसका स्क्रीनशॉट लो, देन फिर हम अगले मैकेनिज्म की तरफ बढ़ेंगे।
ठीक, क्लियर हो गया। अब देखो, अब देखो यहां पर reaction with ammonia तो हमारे पास में हो चुकी है क्लियर। अगली रिएक्शन, अरे मैकेनिज्म यहां पर बनाना था मैंने वहीं पर ड्रॉ कर दिया, ठीक है, कोई टेंशन वाली बात नहीं, हमें तो पढ़ने से मतलब था, हमने हमारा मैकेनिज्म कर दिया पूरा। अब देखो अगला क्या है, formation of anhydride. ठीक है, एनहाइड्राइड एक्चुअल में होता क्या है, ये कंडीशन होती है एनहाइड्राइड की, इसको हमने पहले भी देखा था। ठीक है, जब आप लोग यहां पे प्रिपरेशन मेथड पढ़ रहे थे तो Carboxylic Acid को भी हमने एनहाइड्राइड से प्रिपेयर करा था। देखो होता क्या है, जब कभी भी ऐसे दो कार्बोनाइल ग्रुप एक ऑक्सीजन के साथ ऐसे जुड़े हुए रहते हैं, ऐसे ईथर वाले लिंकेज साथ, ऐसा ईथर वाला सॉरी लिंकेज मतलब क्या, बीच में ऑक्सीजन बैठा है, एक हाथ इधर एक हाथ इधर, दोनों तरफ से अगर उसने कार्बोनाइल ग्रुप को ऐसा पकड़ के रखा है तो ऐसी सिचुएशन को हमारे पास में क्या कहता है, एनहाइड्राइड कहलाता है। ठीक है, अब देखो यहां हो क्या रहा है जरा समझना। यहां पे अगर आप एनहाइड्राइड का कर रहे हो फॉर्मेशन, तो इस फॉर्मेशन में क्या है, दो Carboxylic Acid मैंने लिए, इन दो Carboxylic Acid में से क्या करवाया है, H2SO4 and P2O5 लिया है, जो कि क्या होते हैं, नेचर में एसिड होते हैं। जैसे ही ये दोनों आपको दिखाई दे तो आप यहां पे देखोगे कि यहां पर से H2O बाहर निकल रहा है, बस इतना ही तो काम हो रहा है। ये देखो H2O बाहर निकला, इसका ऑक्सीजन इसके कार्बन के साथ जुड़ गया, ये देखो ये ऑक्सीजन ये कार्बन, ये ऑक्सीजन ये कार्बन जुड़ गया, तो इसका मतलब यहां से H2O का रिमूवल हो रहा है। और अगर H2O का रिमूवल होता है तो हमने क्या लाइन पढ़ के रखी हुई है कि जब जब भी ये पॉइंट आता है रिमूवल ऑफ H2O, तो ये जनरेट करता है एक पॉइंट को जो कि क्या होता है, डिहाइड्रेशन। और जब कभी भी ये वर्ड डिहाइड्रेशन आता है तो यहां पर कुछ चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती है। एक तो कॉन्सेंट्रेटेड एसिड चाहिए आपको, ध्यान रखना क्या चाहिए होता है डिहाइड्रेशन में, कॉन्सेंट्रेटेड एसिड चाहिए होता है। प्लस यहां पर अब आप इसको हीट भी कर रहे हो, क्योंकि हीट करने से भी क्या होता है, रिमूवल ऑफ वाटर हो जाता है। तो लीजिए बड़ी आसान सी यहां पर केमिकल रिएक्शन है कि एनहाइड्राइड का फॉर्मेशन करना है तो जो एसिड्स होते हैं वो क्या करते हैं, यहां से डिहाइड्रेशन को परफॉर्म करवाते हैं, जिस वजह से H2O होता है बाहर और आपके पास में क्या मिल जाता है, एनहाइड्राइड, जिसका नाम यहां पे क्या लिखा हुआ है, इथेनोइक एनहाइड्राइड। देखो दो इथेन है, ठीक है, इसलिए क्या नाम रखा हुआ है, इथेनोइक एनहाइड्राइड। क्लियर हो गई बात, ठीक है। तो बस अब फटाफट इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
ठीक, क्लियर हुआ? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगली रिएक्शन है हमारे पास में reduction of carboxylic acid. ठीक, ये भी बड़ा आसान सा है, बिल्कुल भी टफ नहीं है। reduction of carboxylic acid के अंदर हमारे पास में क्या दिख रखा हुआ है, LiAlO4, B2H6 and H positive। ठीक, अब जरा समझो रिडक्शन का मतलब क्या होता है। यहां Carboxylic Acid है, इस Carboxylic Acid में से इस ऑक्सीजन को हटाया और उसकी जगह इसको क्या बना दिया, अल्कोहल बना दिया। ठीक है, उल्टी प्रोसेस है। ऑक्सीडेशन में क्या हो रहा था कि जो प्राइमरी अल्कोहल थे उसको Carboxylic Acid बनाया जा रहा था, और रिडक्शन में क्या होता है, इसका जस्ट उल्टा होता है कि आपके पास में मौजूद जो Carboxylic Acid होता है उसको किसमें कन्वर्ट करते हैं, अल्कोहल में कन्वर्ट करते हैं। ठीक है, क्लियर हो गई बात। अब देखो इसमें से इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या, यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होता है इसका रीएजेंट। ठीक है, रीएजेंट क्या लेके रखा हुआ है हमारे पास में, रीएजेंट यहां पर है लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड LiAlH4। अब इसका काम क्या होता है, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड नाम से ही पता चल रहा है कि ये क्या देता है आपको, H नेगेटिव देता है। और H नेगेटिव को ही यहां पर क्या बोलते हैं हम लोग, यहां पर इसको बोलते हैं हाइड्राइड। ध्यान रखना, H नेगेटिव को क्या कहा जाता है, हाइड्राइड कहा जाता है। तो जो आपके पास में रखा हुआ लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड है वो H नेगेटिव देता है, और इस H नेगेटिव की वजह से ही आपके पास में पूरी तरह से ये अल्कोहल का फॉर्मेशन हो जाता है। क्लियर हो गई बात। अब इसका मैकेनिज्म भी देखेंगे हम लोग, बस ये ध्यान रखना लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड और क्या है हमारे पास में डाइबोरेन है, B2H6 क्या होता है, डाइबोरेन। ये भी बता देता हूं, diborane as a solvent use कर रहे हैं यहां पे, बोरॉन विथ थ्री हाइड्रोजन ऐसा ऐसा ऐसा, फिर यहां पे बोरॉन विथ थ्री हाइड्रोजन ऐसा ऐसा ऐसा, और यहां पे क्या होगा, एक अट्रैक्शन का फोर्स, जिस वजह से ये ऐसे जुड़े हुए थे, तो क्या बनाता है ये B2H6 बना देता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, डाइबोरेन। क्लियर हो गई बात, इजी, स्क्रीनशॉट ले लिया जाए इसका भी अब। ठीक, स्क्रीनशॉट लिया। अब फटाफट चलिए इसका मैकेनिज्म भी हम लोग देख लेते हैं, वो बड़ा इंपॉर्टेंट रहता है। ठीक है, अब देखो क्या होता है, हमारे पास में यहां रखा हुआ है Carboxylic Acid, ये हो गया Carboxylic Acid. जब इसकी रिएक्शन करवाई है हमने विथ लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, तो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड होता है फेमस क्योंकि वो क्या देता है, H नेगेटिव। अब कहानी यहां भी बहुत आसान है, धोखेबाज ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन लेता है, नेगेटिव बनाता है, पॉजिटिव बनाता है। पॉजिटिव पे ये हाइड्राइड जाएगा और यहां हाइड्राइड जाने की वजह से ये बनाएगा CH3C O and यहां पे चल रहा है OH, और देखो यहां पर अब कौन आ चुका है, हाइड्रोजन आ चुका है, ठीक। इस वजह से अब इस ऑक्सीजन के ऊपर क्या चलेगा, हमारे पास में नेगेटिव चार्ज चल जाएगा। क्लियर हो गई बात, इजी है, ठीक है। अब देखो यहां पर करना क्या होता है, यहां आपके पास अल्कोहल का फॉर्मेशन होने वाला है, ध्यान रखिएगा। अब ये अल्कोहल का फॉर्मेशन किस तरह से होता है समझिए। यहां पे इसकी धोखेबाजी सिर्फ इतनी रहती है कि ये क्या करता है, पहले तो डबल बॉन्ड को करता है ब्रेक। जैसे ही डबल बॉन्ड यहां पे ब्रेक हो जाएगा तो फिर ये क्या करेगा, दोबारा से डबल बॉन्ड को बनाने की कोशिश करेगा। अभी डबल बॉन्ड ब्रेक हुआ, ये फिर से क्या करता है, यहां पर इलेक्ट्रॉन को फेंकता है, डबल बॉन्ड बनाने की कोशिश करता है। तो देखो ऐसी कोशिश में अब सिचुएशन ये बनेगी कि यहां पर बन जाएगा CH3C double bond O और यहां पर क्या आ जाएगा OH और यहां पर क्या हो जाएगा हाइड्रोजन, ठीक है। ऐसी सिचुएशन आएगी। अब देखो इस सिचुएशन में आप देख रहे हो कार्बन तो पेंटावैलेंट हो गया है ना, कार्बन कैसा हो चुका है पेंटावैलेंट, और हमने हर बार बोल के रखा अगर कार्बन यहां पे पेंटावैलेंट हो गया तो ये तो पॉसिबल नहीं, कार्बन तो क्या होता है टेट्रावैलेंट होता है, है ना। ये ऐसी कुछ सिचुएशन होती है। तो इस सिचुएशन को दूर करने के लिए यहां पर कौन आता है, H positive. ये H positive क्या करता है, ये H positive react करता है इसके साथ ताकि क्या कर सके, H2O को बाहर निकाल सके। ये सिचुएशन बन जाती है, ठीक है। यहां पर क्या हो गया H2O। अब H positive अगर इधर आया होगा तो इस पर दे दिया होगा पॉजिटिव चार्ज, ये नेगेटिव चार्ज वाला अगर कार्बन के पास जाएगा तो कार्बन को क्या बना दिया होगा इसने, नेगेटिव बना दिया होगा। तो देखो कार्बन पे नेगेटिविटी, ऑक्सीजन के ऊपर यहां पे पॉजिटिविटी, ये वाली घटनाएं फिर से बर्दाश्त नहीं की जा सकती हैं। तो क्या होगा, नेगेटिव जाएगा यहां पे, बॉन्ड फिर से ब्रेक होगा और बॉन्ड ब्रेक होने पर मुझे मिल जाएगा CH3C double bond O, और ये देखो H2O तो बाहर निकाल दो, क्या बच गया, CH बच गया, ठीक है। फिर से वही पुरानी कहानी, ऑक्सीजन धोखेबाज क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन छीनेगा, जिस वजह से ये नेगेटिव ये पॉजिटिव, कौन रोल में आएगा दोबारा से, दोबारा से हमारे पास रोल में आएगा फिर लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, जो अगेन देगा H negative. ये H negative दोबारा से जाएगा किसके पास, इस कार्बन के पास में, और सिचुएशन फिर बन जाएगी हमारे पास में CH3C O नेगेटिव, और यहां पर अब क्या हो गया, देखो दो हाइड्रोजन आ गए, CH2 आ गए। अब सिंपल इसका करवा देना है एसिडिफिकेशन, जहां पर आप लाओगे H पॉजिटिव को, ये H पॉजिटिव सीधा अटैक करेगा इस ऑक्सीजन पे, और फाइनल कंपाउंड मुझे क्या मिल जाएगा, CH3 CH2OH, जो कि क्या है हमारे पास में, ये है इथेनॉल। क्लियर हो गई बात? ये लीजिए बन गया बड़े ही आसानी से। क्या क्या हुआ है दोबारा से चेक करो। यहां Carboxylic Acid में डबल बॉन्डेड जो ऑक्सीजन है धोखेबाज होता है, इस वजह से वो पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को करता है ब्रेक। पाई बॉन्ड का इलेक्ट्रॉन ब्रेक हुआ, oxygen negative, carbon positive. Carbon के जैसे ही पॉजिटिव बनेगा तो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड में रखा H नेगेटिव इस कार्बन के पास जाएगा, इस कार्बन के पास जाके यहां CH का फॉर्मेशन कर लेगा। अब ये जो धोखेबाज ऑक्सीजन है ये क्या करता है, अपने जो इलेक्ट्रॉन लिए थे उसको दोबारा छोड़ता है, H पॉजिटिव रोल में आता है, H2O को बाहर निकालता है। H2O को बाहर निकालने के बाद वही धोखेबाज ऑक्सीजन दोबारा अपनी चाल चलता है, फिर से इलेक्ट्रॉन लेकर नेगेटिव पॉजिटिव टर्मिनल बनाता है, फिर से लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड आता है और H नेगेटिव को यहां जोड़ के CH2 बनाता है। एक बार लास्ट में एसिडिफिकेशन करवा दिया, H पॉजिटिव दिया, जिस वजह से क्या बन गया आपके पास में, इथेनॉल बन चुका है। तो ये क्या होता है, reduction of carboxylic acid. Clear हो गई बात, इजी है। अब फटाफट इसका भी स्क्रीनशॉट ले लिया जाए, ठीक, क्लियर। तो लीजिए फिर इसी के साथ ही हमारा Carboxylic Acid का टॉपिक भी हो चुका है कंप्लीट। क्लियर हो गई बात, इजी सा था, ठीक है। और अगर आपको ये इतना ही इजी लगा, सारे मैकेनिज्म समझ में आ गए, तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दो, कमेंट भी कर दिया करो, सिर्फ हाय हेलो वाले कमेंट नहीं, कुछ अच्छे अच्छे कमेंट जिससे कि मुझे भी पता चले कि तुम लोग वीडियो देख रहे हो, ठीक है, ये कर दिया करो। इसके बाद में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट की अगर आप और भी ज्यादा एक्सप्लोर करना चाहते हैं तो जाइए Magnet Brains डॉट कॉम की ऑफिशियल साइट पर। अगर अभी तक रजिस्टर नहीं करा है तो इसको कीजिए रजिस्टर। रजिस्टर करने के बाद सपोज आपने सिलेक्ट करा है क्लास 12th को, तो क्लास 12th सिलेक्ट करते से ही आपके पास में हर वो फैकल्टीज यहां पर आ जाएंगे जो फैकल्टीज रिगार्डिंग क्लास 12th यहां वीडियो लेक्चर्स प्रिपेयर करके रखे हुए हैं। अब आपको क्या करना है, सिंपली वॉच नाउ पे करना है क्लिक। जैसे ही वॉच नाउ पे क्लिक करा तो आपको ये कंप्लीट प्लान समझ में आ जाएगा, ठीक है। यहां पर देखो क्या होगा, सबसे पहले क्या करोगे, फुल चैप्टर वीडियोस पे जाओगे, एक बार फुल चैप्टर वीडियो देख लिया बढ़िया, उसके बाद में एनसीईआरटी के जो सॉल्यूशंस होते हैं वो देखना है, जब वो सॉल्व हो जाएंगे फिर मूव ऑन करना रहेगा आपको वन शॉट रिवीजन पे, जो कि बहुत जरूरी होता है। वन शॉट रिवीजन के बाद में फिर आएंगे आपके पास में 100 एमसीक्यूज की सीरीज, वो आपको करनी है सॉल्व। एक बार जब सब कुछ इतना काम हो जाएगा तो आपको फिर 100 आउट ऑफ 100 यहां पर नंबर मिलने वाले हैं, ठीक है। वैसे वो होता है 70 आउट ऑफ 70, वो 30 मार्क्स क्या हो जाएगा आपके प्रैक्टिकल के रहते हैं, तो वो तो थोड़ा सा कोऑर्डिनेशन बना के रखना पड़ता है आपको वो पूरे में से पूरे नंबर लाने के लिए, ठीक है। ये ठीक वो होता है तो अंडरस्टूड रहता है आपके पास में 100% स्कोर करने के लिए ये इस पैटर्न में आपको यहां पे चलना रहता है। क्लियर हो गई बात? अगर इतना सब कुछ क्लियर हो चुका है तो फाइनली आप लोगों से मैं यही बोलूंगा कि अगर अभी तक लाइक नहीं करा है वीडियो को तो जल्दी जल्दी जाके लाइक कर दो, सब्सक्राइब नहीं करा है तो फटाफट से कर दो सब्सक्राइब, कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर दिया करो, और साथ ही साथ में लास्ट होता है पॉइंट शेयर वाला। तो जैसा मैं हर बार बोलता हूं कि Magnet Brains क्या है, एक रिएजेंट की तरह काम करता है जो आपको स्टेबल प्रोडक्ट बनाने में हेल्पफुल है। तो अगर आप चाहते हो कि जैसे स्टेबल प्रोडक्ट आप बनोगे इन फ्यूचर वैसे ही आपके फ्रेंड्स भी बने, तो क्या करोगे, उन्हें करोगे इस वीडियो को शेयर, ठीक। तो इसी नोट के साथ में करते हैं इस लेक्चर को एंड, मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए सभी को टाटा बाय बाय।